नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सबका हमारे इस चैनल पर। दोस्तों, आज के इस नॉलेजेबल वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किसी भी Property को खरीदने से पहले आपको किन मुख्य दस्तावेजों को चेक करना, उनको वेरीफाई करना बेहद ज़रूरी है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बात करते हैं पहले मुख्य दस्तावेज का, जिसको कहते हैं Title Deed, जिसको Sale Deed के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, ये Sale Deed ही मालिकाना हक उस Property पे किसका है वो बताने का मुख्य दस्तावेज है, क्योंकि Sale Deed में ही लिखा रहता है कि किस Property का मालिक कौन है। तो आपको ये मुख्य दस्तावेज सबसे पहले चेक करना है कि जो भी Property आप खरीदने जा रहे हैं उसके Sale Deed में उसका मालिक कौन है, और उस Sale Deed से ही आप इस बात का पता लगा पाएंगे कि जो पर्सन आपको वो Property बेच रहा है वो वास्तव में उस Property का मालिकाना हक रखता है या फिर नहीं। दोस्तों, अब बात करते हैं दूसरे महत्वपूर्ण दस्तावेज का। जी हाँ, ये है रेवेन्यू रिकॉर्ड, यानी hindi में इसे राजस्व रिकॉर्ड भी कहा जाता है। दोस्तों, ये सरकार द्वारा बनाए गए दस्तावेज होते हैं जिसमें उस Property के वास्तविक मालिक की डिटेल होती है। और उस रेवेन्यू रिकॉर्ड में आपने नाम सुना होगा जमाबंदी का, दूसरा सुना होगा इंतकाल का। इंतकाल का मतलब होता है म्यूटेशन, यानी कोई Property जब सेल परचेज की जाती है तो उसका जो वास्तविक मालिक है वो उस म्यूटेशन के माध्यम से उसमें रजिस्टर किया जाता है। उसके बाद से ही आपको पता लगता है कि उस Property का शुरू में मालिक कौन था और अब फिलहाल करंट में मालिक कौन है। और बेहद महत्वपूर्ण बात इसमें यह है कि इस रेवेन्यू रिकॉर्ड के आधार पर ही आप इस बात का पता लगा पाएंगे कि जो Property आप खरीदने जा रहे हैं वो किसी विवादाग्रस्त तो नहीं है, किसी विवाद में तो नहीं है, वो भी आपको इस रेवेन्यू रिकॉर्ड के माध्यम से पता लग सकता है। तो इस महत्वपूर्ण दस्तावेज को जरूर चेक करें। दोस्तों, अब बात करते हैं तीसरे महत्वपूर्ण दस्तावेज की। दोस्तों, तीसरा महत्वपूर्ण दस्तावेज है अप्रूव्ड प्लान्स, यानी यदि आप कोई वैकेंट प्लॉट खरीद रहे हैं उसके लिए इसकी आवश्यकता नहीं पड़ती है, लेकिन यदि आप कोई कंस्ट्रक्टेड यानी बना हुआ Property परचेज करते हैं जिस पर कंस्ट्रक्शन ऑलरेडी की गई है, तो आपको बेहद ज़रूरी है कि आप उसका जो अप्रूव्ड प्लान है उसको ज़रूर चेक करें, क्योंकि जब भी कोई कंस्ट्रक्शन की जाती है तो उस local authority, जिस भी local authority के अंदर वो Property आती है, उस Property को अप्रूवल लेना पड़ता है किसी भी कंस्ट्रक्शन को करने के लिए। और यदि आप किसी ऐसे Property को खरीद रहे हैं जिसमें ऑलरेडी कंस्ट्रक्शन की गई है, उसको बेहद ज़रूरी है कि आप उसका अप्रूव्ड प्लान्स चेक करें, जिसके आधार पर आपको पता लग पाएगा कि वो कंस्ट्रक्शन अप्रूवल के बाद की गई है। दोस्तों, यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो बाद में आपको काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है और इसके लिए आपको पेनल्टी भी देनी पड़ सकती है। दोस्तों, ये बेहद महत्वपूर्ण दस्तावेज है और इस दस्तावेज को चेक करके ही आपको पता लगाया जा सकता है कि जो बिल्डिंग बनाई गई है वो सभी सुरक्षा मानकों, सेफ्टी कोड को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है अथवा नहीं। तो इसलिए इस दस्तावेज को भी जरूर चेक करें। दोस्तों, चौथा महत्वपूर्ण दस्तावेज है NOC का।
यानी जो Property अथवा जो बिल्डिंग है उस पर कोई भी भार नहीं है, वो किसी भी भार अथवा कर से मुक्त है। उसके लिए आपको NOC का दस्तावेज चेक करना बेहद ज़रूरी है। यदि आपने ऐसा नहीं किया तो उस Property को खरीदने के बाद उस Property पर जितने भी टैक्सीज अथवा भार लगाए गए हैं वो सभी आपको भरना पड़ेगा। तो इसको ज़रूर चेक करें, क्योंकि NOC तभी इशू की जाती है जब उस Property का सभी टैक्सीज टाइम पर जमा हो, कोई पेनल्टी अथवा नहीं हो, तभी उसका NOC इशू किया जाता है। दोस्तों, यह दस्तावेज आपको ये चेक करने में भी हेल्प करता है कि वो उस Property पर कोई डेवलपमेंट चार्ज बकाया है कि नहीं, Property टैक्स कब तक का जमा है, उसकी असेसमेंट कब तक की हुई है, ये सब आपको NOC के माध्यम से पता लगता है। इसलिए आप इस दस्तावेज को ज़रूर चेक करें ताकि बाद में आपको कोई एडिशनल टैक्स ना भरना पड़े। अब बात करते हैं पांचवें महत्वपूर्ण पॉइंट की। दोस्तों, ये दस्तावेज बेहद ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस दस्तावेज को चेक करके ही आपको पता लगेगा कि उस Property पर कोई लोन बकाया है कि नहीं अथवा उस Property पर कोई लोन वगैरह तो नहीं लिया हुआ है। दोस्तों, इसे कहते हैं इनकम्ब्रेंस सर्टिफिकेट और इसका पता आप लोकल सब रजिस्ट्रार के पास जाकर पता लगा सकते हैं और उसका सर्टिफिकेट हासिल कर सकते हैं। दोस्तों, अब अंत में बात करते हैं एक बेहद ही खास दस्तावेज के बारे में। जी हाँ, इसे hindi में मुख्तियारनामा कहा जाता है और इंग्लिश में इसे पावर ऑफ अटॉर्नी कहा जाता है। दोस्तों, बहुत सारे मामलों में ऐसा होता है कि जो संपत्ति का वास्तविक मालिक होता है वो किसी दूसरे व्यक्ति को पावर ऑफ अटॉर्नी के माध्यम से उसको पावर दे देता है कि वो उस पावर के माध्यम से उस Property को सेल कर सकता है, उसे रेंट पे दे सकता है अथवा जो भी पावर उस मालिक द्वारा उस पावर ऑफ अटॉर्नी होल्डर को दी जाती है वो सभी दे सकता है। आपको ये ज़रूर चेक करना है कि जो डील आपसे की जा रही है उसमें जो सेलर है वो पावर ऑफ अटॉर्नी होल्डर है या फिर वास्तविक मालिक है। यदि वो ऐसा कहता है कि वो पावर ऑफ अटॉर्नी होल्डर है तो आप उसका दस्तावेज ज़रूर चेक करें और कोशिश ये करें कि आप डायरेक्ट उस Property के ऑनर से भी बात करें और उस चीज़ को, उस पावर ऑफ अटॉर्नी को भी वेरीफाई कर लें ताकि फर्दर आपको डील करने में कोई दिक्कत ना हो और बाद में भी आपको किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको काफ़ी सारी जानकारी दे दी है और यह बताया है कि आपको किसी Property को खरीदने से पहले किन दस्तावेजों को चेक करना बेहद ज़रूरी है। और जब भी आप कभी किसी Property को खरीदते हैं और इन दस्तावेजों को चेक करते हैं तो आपको भविष्य में इससे संबंधित कोई समस्या नहीं आएगी। दोस्तों, उम्मीद करता हूं हमेशा की तरह यह वीडियो भी आपको यूजफुल लगी होगी। दोस्तों, अगले वीडियो में हमने आपको यह बताया है कि Property खरीदने के बाद आपको किन दस्तावेजों को कंप्लीट करना बेहद आवश्यक है ताकि आपका मालिकाना हक उस Property पर बना रहे और आपको किसी कानूनी विवाद में ना पड़ना पड़े। तो उस वीडियो को जरूर देखें, उसका लिंक मैं इस डिस्क्रिप्शन में तथा इस वीडियो के एंड में भी जरूर शेयर करूंगा ताकि आप उसका लाभ उठा सकें। दोस्तों, ऐसे ही कानून से संबंधित लगातार जानकारी प्राप्त करने के लिए और जागरूक रहने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इसे अन्य लोगों तक भी जरूर शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।